सो गाइज, आज एपिसोड थर्ड और लास्ट एपिसोड है HTML full course का। आज एपिसोड थर्ड है, इससे पहले दो एपिसोड मैं बना चुका हूँ एक एक घंटे के करीब। तो चलिए यहाँ पे इस थर्ड एपिसोड में आपका स्वागत है। और चलिए यहाँ पे आज हम सीखने वाले हैं कि एक फॉर्म को कैसे बनाया जाता है, कैसे एक फॉर्म को क्रिएट किया जाता है, तो उसको यहाँ पे सीखते हैं। इसके लिए आपको करना क्या पड़ेगा, सबलाइम आपके पास इंस्टॉल ही होगा, एक एपिसोड सेकेंड और फर्स्ट देख कर आइए। चलिए यहाँ पे फॉर्म बनाते हैं। तो फॉर्म यहाँ पे हम पूरा ये वीडियो जो है फॉर्म में बेस्ड होगा, यानी कि HTML से कैसे हम फॉर्म बनाते हैं। तो चलिए फॉर्म को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले कोई भी फॉर्म होता है उसमें सबसे पहले आपका आता है नाम, कि नेम पर्सन का क्या है। और नेम देखिए, जब आपको इंटर करवाना है, नेम फॉर्म में लाना है, तो उसके लिए जो जो मैं यहाँ पे टैग यूज़ करूँगा वही टैग से आप भी इस तरह का फॉर्म बना सकते हो। आपको इनपुट कीवर्ड का यूज़ करना पड़ेगा और उसके बाद टाइप दे करके यहाँ पे आपको टेक्स्ट का यूज़ करना पड़ेगा। क्या चीज़? टेक्स्ट। टेक्स्ट से आपकी कोई भी इनपुट ले सकते हो यूजर से। यदि आपने टेक्स्ट का, देखिए इनपुट का मतलब ये होता है कि आप इनपुट मांग रहे हो किसी से, ठीक है, और टाइप में आपको टेक्स्ट लिख देना है। तो टेक्स्ट का मतलब ये हो जाएगा कि आप किसी से इनपुट के तौर पर टेक्स्ट मांग रहे हो, ठीक है। तो नाम में हमें टेक्स्ट ही तो चाहिए होता है, तो कुछ चाहिए नहीं होता है, ठीक है। इतना हो गया। अब हमें यहाँ पे जो है, देखिए यहाँ पे ये सारी चीज़ें हो गई, टेक्स्ट हो गया। अब यहाँ पे मुझे ये मिटा देना है, ये फालतू का लग चुका है। तो यहाँ पे हमने क्या किया, हमने नेम लिखा, ठीक है, नेम लिखा और उसके बाद ये इस तरह से बन के आएगा। अभी आपको समझ आ जाएगा। मेन चीज़ यहाँ से शुरू होती है। इनपुट हम, हम लेंगे यूजर से, किस टाइप का इनपुट लेंगे, तो वो टाइप बताना है, टेक्स्ट टाइप का इनपुट लेंगे। नाम में क्या होता है, टेक्स्ट होता है ना, तो टेक्स्ट टाइप का इनपुट लेंगे। और, और हम यहाँ पे एक प्लेस होल्डर यूज करेंगे एट्रीब्यूट के तौर पर। तो प्लेस होल्डर में क्या होता है, प्लेस होल्डर में ये होगा जब तक यूजर वहाँ पे नाम अपना लिखेगा नहीं तब तक वहाँ पे आपको प्लेस होल्डर मतलब वहाँ पे क्या शो कराना है वो बता दीजिए इसको। तो यहाँ पे मैं ऐसे ही शो करवा देता हूँ कि इंटर हियर, जब तक शो करे जब तक वो लिख ना दे वहाँ पे अपना नाम। तो इस तरह से आपने देखा होगा कई फॉर्म में वहाँ पे लिखा रहता है, जब आप लिखने लगते हो नाम अपना तो वो हट जाता है। तो वही प्लेस होल्डर में आपको दे देना है, ठीक है, एट्रीब्यूट दे करके, प्लेस होल्डर एट्रीब्यूट है। और उसके बाद यहाँ पे जो मैक्सिमम लेंथ है वो भी यहाँ पे दे दीजिए कि मैक्सिमम इसकी लेंथ कितनी हो। तो मैक्सिमम लेंथ जो है कितनी देनी है आपको, ट्वेंटी जो है लेटर रखते हैं कि बीस अक्षरों में अपना नाम दे दीजिए। और ये जो नाम होता है ना वो रिक्वायर्ड होता है, यानी कि ज़रूरी है, हर हालत में नाम उस फॉर्म में भरना ही पड़ेगा। तो आप रिक्वायर्ड एट्रीब्यूट का यूज कर सकते हो। तो सिर्फ मैंने आपने क्या देखा कि मैंने एक नाम लिखवाने के लिए कितनी सारी चीज़ें आपको बता दी। ये मैंने जानबूझ के इतना अच्छा मैंने इस तरह से इसको डिज़ाइन किया है ताकि आपको एक ही चीज़ से कई सारी चीज़ें सीखने को मिल जाएँ। मैंने यहाँ पे इनपुट के तौर पे मैंने मांगा है, टाइप क्या दिया है, टेक्स्ट टाइप हमें इनपुट के तौर पर चाहिए यूजर से। प्लेस होल्डर में हमें दिखाना है कि इंटर ईयर लिख करके आए जब तक वहाँ पे नाम लिखना जाए। फिर हमने मैक्सिमम लेंथ इसकी डिसाइड की है ट्वेंटी, ठीक है ये। और फिर मैंने लास्ट में एक रिक्वायर्ड कीवर्ड लगा दिया लगा दिया है रिक्वायर्ड एट्रीब्यूट, तो ये इसी तरह से लगता है, ठीक है, लास्ट में। तो इससे क्या होगा, जब तक यूजर इसको नाम नहीं अपना भरेगा तब तक ये रन नहीं करेगा, ये होता है। चलिए इसको सेव करते हैं और रन करवाते हैं। तो रन करवाने के लिए हम जाते हैं अपने, हाँ तो रन। तो अब आपने क्या देखा, देखिए यहाँ पे नाम जो है हमारा फॉर्म में बन के आ चुका है। अब यहाँ पे देखिए हम कोई भी नाम देंगे तो ये देखिए वो जो पीछे लिखा था वो हट गया है। आप देखेंगे कि पीछे अभी जो लिख कर आ रहा है इंटर ईयर है ना, तो इसमें देखिए ये भी लिख कर आ रहा है please fill out this field, ये लिख कर आ रहा है कि लिखना जरूरी है, रिक्वायर है, मतलब हर हाल में नाम देना ही पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं अपना नाम दे देता हूँ ऐसे, देखो कितना मस्त फॉर्म में हमने पहली चीज़ अपनी स्टार्ट कर ली। इस तरह से नाम जैसे लिखते हो तो पीछे वाला जो इंटर ईयर है वो हट जाता है, है ना। तो आपने देखा किस तरह से नाम लिया जाता है एज ए इनपुट। तो इस तरह के एट्रीब्यूट मैंने आपको सिर्फ नाम में इतने सारे एट्रीब्यूट यूज करके आपको दिखा दिए ताकि आपको एक प्रॉपर बढ़िया नॉलेज हो। फिर हम क्या करेंगे, अब हम यहाँ पे यूज करेंगे B R tag. B R tag क्या होता है, ब्रेक करने के लिए कि थोड़ा और नीचे मतलब लिखना शुरू करेंगे, ये थोड़ी ना कि वहीं पे खपड़ी पर सब चीज़ मिला दें तो फिर एक ही मिल जाएगा, अच्छा नहीं लगेगा। तो दो दो बी आर टैग यूज कर लिए ताकि थोड़ा नीचे आ जाए नेम के नीचे। फिर हम अब हम क्या देंगे, अब यहाँ पे हम सेलेक्ट करवाएंगे एड्रेस कि यूज़र जो है एड्रेस दे। तो एड्रेस के लिए देखिए कौन कौन से एट्रीब्यूट यूज किए जाएंगे और टैग्स यूज किए जाएंगे। तो इसके लिए देखिए हम यहाँ पे देंगे जो हमारा एट्रीब्यूट है वो टेक्स्ट एरिया हम देंगे। टेक्स्ट एरिया से हम क्या करते हैं कि टेक्स्ट एरिया से जो है हम यहाँ पे जो एड्रेस है वो लेंगे। तो टेक्स्ट एरिया जो है एज ए टैग हमने यूज किया है टेक्स्ट एरिया, और फिर उसको मैंने बंद भी कर दिया है। तो उससे क्या होगा, एड्रेस हम इनपुट के तौर पर ले पाएंगे। तो देखिएगा अब इसको मैं रन करता हूँ तो एड्रेस जो है, तो यहाँ पे आपने देखा कि बीच में नेम के नीचे बीच में जो जगह छूटी है वो इसलिए छूट गई है क्योंकि हमने दो बी आर टैग यूज किए थे ताकि एक ही में ना मिल जाए। इसलिए बी आर टैग हमेशा आपको यूज करना पड़ेगा जब भी आपको तो दूसरी चीज़ लिखने जा रहे हो। तो यहाँ पे टेक्स्ट देखिए, आप एड्रेस में कुछ भी आप लिख सकते हो अपना, है ना। इसको आप बड़ा छोटा भी कर सकते हो जैसा आप करना चाहो, आप पे डिपेंड करता है। तो इस तरह से आप एड्रेस इनपुट के तौर पर यूजर से ले सकते हो, ठीक है। अब हम फिर बी आर टैग का यूज़ करेंगे, तो फिर हम दो बी आर टैग का यूज़ कर लेते हैं ताकि थोड़ा नीचे बढ़ जाए, क्योंकि एक ही जगह ना माठा हो जाए, सब एक ही जगह है ना। तो एड्रेस हो गया। अब यहाँ पे हम जेंडर जेंडर लेंगे, तो जेंडर ले लेते हैं। जेंडर के लिए अलग तरीके हैं। जेंडर के लिए हम यहाँ पे इनपुट लेंगे, ठीक है, इनपुट लेंगे और इनपुट में टाइप क्या होगा इस बार, इस बार टाइप अलग होगा। जेंडर चूंकि हम ले रहे हैं तो उसमें हम यूज करेंगे रेडियो बटन का। किस तरह की टाइप का, रेडियो का। रेडियो एक बटन के तौर पे आपको देता है। इसमें क्या होता है, इसमें आप एक ही चीज़ सेलेक्ट कर सकते हो, यानी कि सेलेक्ट करने के ऑप्शन तो होंगे दो, मेल और फीमेल, लेकिन उसमें सेलेक्ट आपका एक ही होगा, दो नहीं होगा। ये चीज़ ध्यान रखिएगा, इसलिए यहाँ पे रेडियो का बटन का यूज किया जाता है। तो टाइप मैंने रेडियो लिखा और उसके बाद यहाँ पे वैल्यू हम दे देते हैं मेल, वैल्यू, और मेल को हम एम से डिनोट कर देते हैं, ज़्यादा बवाल नहीं लिखने गए। और उसके बाद उसके बाद यहाँ पे नेम जो है, नेम का यूज़ किया और नेम में हम दे देते हैं जेंडर, ठीक है। तो जेंडर नेम देखिए, आपको जब भी नेम में लिखने का पड़े, आपको जब भी नेम में लिखना पड़े वो आपको हमेशा यही लिखना है, ये अक्सर तर आपको यही लिखना है जेंडर, ठीक है। वही सेम आपको टिप देना है यहाँ पे नेम में, ठीक है। ये क्यों होता है मैं आपको अभी बता देता हूँ, ठीक है। तो नेम में आपको ये लिख देना है, जेंडर ही लिख देना है, ठीक है, क्योंकि जेंडर का ही था। और उसके बाद ये, हाँ ठीक है, अब सब ठीक है। और यहाँ पे एक इस ये और लगा देते हैं, ठीक है, और और इसको मेल हम यहाँ पे लिख देते हैं। अब यहाँ पे हम दूसरा इनपुट बनाएंगे, तो दूसरा इनपुट हम वही कट कॉपी पेस्ट कर देते हैं, जल्दी हो जाएगा, क्यों बाल फालतू में इतना लिखें, बस थोड़ा जो चेंज होगा वो कर देंगे। तो यहाँ पे इनपुट ये पेस्ट किया और यहाँ पे जो रेडियो बटन वही रहेगी, बस एम की जगह फीमेल की जगह एफ हो जाएगा, ठीक है। नेम जेंडर वही रहेगा, यहाँ पे फीमेल कर देते हैं बस, बाकी सब सेम है। तो फीमेल देखिए, ठीक है, अब ठीक है, बिल्कुल एकदम मस्त है। तो जेंडर हमने दो दिए, रे-, दो रेडियो बटन की यूज़ की। रेडियो की जो बटन एट्रीब्यूट है इसलिए यूज़ किया जाता है कि रेडियो से एक ही चीज़ सेलेक्ट हो, होती है, या तो मेल सेलेक्ट कर पाओगे या फीमेल। ऐसा तो होगा नहीं कि कोई पर्सन मेल भी हो फीमेल भी हो, है ना, ये किस तरह की बात हुई। तो इसलिए इसका यूज़ किया जाता, जाता है रेडियो का। चलिए अब इसको रन करवा के देखते हैं कैसा लगता है। तो रन करवाते हैं और यहाँ पे आप देखोगे तो इसमें एक चीज़ सेलेक्ट होती है। आप देखोगे यदि मैं मेल सेलेक्ट करूँगा तो फीमेल हट जाता है, फीमेल सेलेक्ट करो तो मेल हट जाता है। तो इस तरह से आप जेंडर दे सकते हो। अच्छा, यहाँ पे मैंने आपको एक चीज़ और बता दूं कि नेम में मैंने जेंडर ही क्यों दिया। देखिए, जेंडर देने से मैं इसको ये बता रहा हूँ कि जेंडर देने से हम ये बता देते हैं कि जेंडर को यो के लिए ये चीज़ लिखी गई है, है ना। तो इससे ये पता चल जाता है कि इसके लिए पूछा गया है, तो हमें एक चीज़ ही उठानी है। रेडियो से बटन समझा देता है कि जेंडर के लिए एक ही चीज़ उठानी है। रेडियो बटन का यूज़ तभी किया जाता है यदि हमें सभी चीज़ें सेलेक्ट, एक से ज़्यादा चीज़ें सेलेक्ट करानी रहती हैं, उसके लिए अलग चीज़ है, वो आगे आपको पता चलेगा अभी, ठीक है, अभी पता चलेगा। फिर हम बी आर टैग का यूज़ कर लेते हैं, तो बी आर दो लगा लेते हैं, दो ही मुझे ठीक लगते हैं, एक अच्छी खासी जगह मिल जाती है। तो अब हम यहाँ पे कंट्री को सिलेक्ट करवाएंगे, सिलेक्ट कंट्री, सेलेक्ट कंट्री, तो सिलेक्ट कंट्री और, और, और सेलेक्ट कंट्री के लिए यहाँ पे ऑप्शन का यूज़ किया जाता है, ऑप्शन एट्रीब्यूट। तो ऑप्शन का यूज़ किया, एक बार ऑप्शन मैंने बंद भी कर दिया, तो सेलेक्ट में इंडिया, और फिर एक दूसरा नीचे और बना लेते हैं इसी तरीके से। ये टैग यूज किया गया है कंट्री ऑप्शन टैग, ठीक है। एक बार ओपन किया, एक बार बंद किया और बीच में मैंने कंट्री का नाम लिख दिया। तो तो यहाँ पे दूसरी कंट्री लिख देते हैं यूएसए मान लीजिए। इसको रन करवाते हैं, देखते हैं इसमें क्या होता है। तो ऑप्शन टैग का यहाँ पे यूज किया गया है, इसमें देखिए क्या होता है। तो रन करवाते हैं, तो यहाँ पे जो है कुछ गड़बड़ हुई है। हाँ, गड़बड़ यहाँ पे ये हुई है कि इसमें ये बनाने से पहले चूँकि सेलेक्ट कर रहे हैं कंट्री को, तो एक टैग और यहाँ पे यूज होगा जो है सेलेक्ट टैग, सेलेक्ट, ठीक है। और ये सेलेक्ट एक नीचे बंद होगा, ऊपर नहीं बंद होगा, और ये यहाँ पे बंद हो जाएगा। तो ये जो सेलेक्ट कंट्री वाला है सिस्टम ऐसे बना है पूरा, ठीक है। ये सेलेक्ट टैग यहाँ चूँकि हम सेलेक्ट करेंगे ना इंडिया और यूएस में से, तो सेलेक्ट टैग का यूज किया, फिर सेलेक्ट टैग बंद भी किया, फिर जब हम बीच में जब ऑप्शन दे रहे हैं तो ऑप्शन टैग का यूज किया और इंडिया यूएस रख दिया। अब अच्छा सेव करते हैं और रन करते हैं। तो यहाँ पे जब मैंने इसको रन किया तो यहाँ पे आपके सामने देख सकते हो कि सेलेक्ट जैसा ऑप्शन आ गया कि ऐसे करो तो देखो यूएसए जिसको पाओ उसको सेलेक्ट कर लो, कितना बढ़िया लग रहा है ना। ऐसा अपने फॉर्म पे देखा होगा तो ऐसे किया जाता है, समझ गए। अब हम नेक्स्ट चीज़ देखते हैं, फिर भी हम दो बी आर टैग लगाएंगे, तो दो बी आर टैग लगा लेते हैं और लगाने के बाद थोड़ा ऊपर चलते हैं। अब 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 हम क्या इस फॉर्म में लगाएंगे, अब हम इस फॉर्म में लगाएंगे, अब हम इस फॉर्म में अपलोड करेंगे कोई फाइल को। कैसे फाइल को फाइल को अपलोड किया जाता है। जैसे मान लीजिए कोई फाइल आप यूजर से लेना चाहते हो एज एज ए इनपुट कि वो कोई फाइल अपलोड कर सके, तो अपलोड फाइल और यहाँ पे इनपुट इनपुट आपको लिख देना है और टाइप में आपको जो है वो दे देना है फाइल, फाइल, ठीक है। टाइप में आपको फाइल दे देना है। यही मेन चीज़ होती है जो यहाँ पे टाइप में जो फाइल लिख रहे हो ना, इसी से आप फाइल अपने यूजर से ले सकते हो। और नेम में जैसा कि मैंने पहले ही कहा, यही नेम आपको एज इट इज रख देना है, है ना। तो इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, उसी को नेम के अंतर्गत पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पे पेस्ट कर दिया। अब देखते हैं ये फाइल कैसे लेता है, मतलब क्या कैसा बनता है। तो अब हम यूजर से फाइल लेना चाहते हैं कोई, तो यहाँ पे देख लीजिए डब्बा बन गया चूज़ फाइल का। अब मैं यहाँ से कोई भी फाइल यहाँ पे अपलोड भी कर सकता हूँ। तो फाइल अपलोड करने का ऑप्शन ऐसे बनाया जाता है किसी भी फॉर्म में, ठीक हो। ये अब ये चीज़ हो गई। अब नेक्स्ट चीज़ हम देखते हैं कि कलर कैसे सेलेक्ट कराया जाता है यूजर से। कि मान लीजिए कोई कलर आप इनपुट के तौर पर सेलेक्ट करवाना चाह रहे हो तो उसको भी <clears throat> सेलेक्ट करवा सकते हो। दो बी आर टैग यूज़ कर लेता हूँ, तो दो बी आर टैग, ठीक है, हो गए दो बी आर टैग. अब कलर कैसे सेलेक्ट कराया जाता है यूजर से, तो सेलेक्ट कलर, मान लीजिए कोई आप साड़ी मान लीजिए आप ऑर्डर करवा रहे हो, ठीक है ना, और उसमें मान लीजिए आपको कलर यूजर से लिवाना है, तो इनपुट आप यहाँ पे कलर दे दीजिए, टाइप में आप कलर दे दीजिए, बाकी नाम में आपको मैं बता ही चुका हूँ कि आपको सेलेक्ट कलर को वही चीज़ लिख देनी है नेम में।
नहीं भी लिखोगे तब भी काम चल जाएगा, लेकिन मैं आपको लिखवा रहा हूँ ताकि आपको आदत अच्छी पड़ जाए, क्योंकि ये बहुत ही ज़रूरी चीज़ है। और यहाँ पे देख लीजिए सेलेक्ट कलर का भी ऑप्शन आ गया। अब यूज़र जो भी यहाँ पे इनपुट कलर में फॉर्म में दे सकता है, ठीक है। <clears throat> चलिए अब ये हो गया, आपने कलर बनाना सीख लिया कैसे फॉर्म में लाया जाता है, ठीक है। दो बी आर टैग यूज़ कर लेते हैं और फिर हम नेक्स्ट चीज़ देखते हैं। अब हम यहाँ पे देखेंगे कि एक ईमेल कैसे बनाया जाता है, मतलब यूज़र ईमेल दे, अगर वो गलत ईमेल दे तो उसको भी एरर एक दिख जाए कि ईमेल गलत दी है। <coughs> तो कैसे किया जाता है वो देखिए, हम इनपुट लिखेंगे, इनपुट लिखने के बाद टाइप लिखेंगे, टाइप तो वो लिखा ही जाता है, और यहाँ पे ईमेल हम दे देंगे टाइप में, ठीक है। ईमेल नेम में आपको क्या देना है, मैं आपको बीस बार बता चुका हूँ कि वही चीज़ दे दीजिए जो शुरुआत में आपने लिखी। और आप देखते हैं, सेव करते हैं और रन करते हैं, और यहाँ पे देखिए आप जो फॉर्म में है ईमेल का भी आ चुका है सिस्टम, ठीक है। तो अब यहाँ पे ईमेल भी आ चुकी है। अब देखिए यहाँ पे यदि मैं गलत ईमेल देता हूँ और मैं आगे बढ़ता हूँ तो देखिए बता रहा है कि एट द रेट लगाइए, वाकई सही से ईमेल लिखिए वरना ये सबमिट नहीं होगा। ये होता है ईमेल सेक्शन लाना, कैसे लाया जाता है फॉर्म में, आपने देखा, काफ़ी चीज़ें आप सीख रहे होगे आई होप। तो ईमेल वाला अब हो गया। अच्छा, अब बात आ जाती है एज की। एज कैसे अच्छा लिखी जाती है, तो बी आर टैग फिर हम अपने यूज़ कर लेते हैं ताकि थोड़ा नीचे सरक जाए, वो खपड़ी पे सब ना लिख जाए। तो अब हम यहाँ पे एज मांगेंगे यूज़र से, तो एज के लिए भी आप यहाँ पे इनपुट का सबसे पहले यूज़ करेंगे और टाइप में आपको यहाँ पे लिख देना है नंबर, क्योंकि एज किस में होती है, नंबर में होती है, सिंपल सी बात है। और नेम में आपको एज ही लिख देनी है, ठीक है, एज लिख दी। और यहाँ पे मान लीजिए आपको कोई एक निश्चित क्राइटेरिया के अंतर्गत एज सेलेक्ट करानी है कि मिनिमम एज हो। देखिए मैं इसको जानबूझ के जोड़ रहा हूँ ताकि आप एक ही समय में कई सारे एट्रीब्यूट के चीज़ सीख पाएँ। तो मिनिमम और मैक्सिमम भी आप लगा सकते हो। मिनिमम मैं मानता हूँ कि एक साल उम्र हो और मैक्सिमम जो है वो कितनी हो, मैक्सिमम यहाँ पे आप आ, जितने भी आप अठारह साल हो उम्र, ठीक है, मैक्सिमम। इस तरह से आप मिनिमम मैक्सिमम की लिमिट भी लगा सकते हो, तो उससे ज़्यादा लेगा नहीं इनपुट यूजर से। सेव करते हैं और रन करते हैं, देखते हैं क्या वाकई में वैसी चीज़ हो रही है। तो एज देखिए यहाँ पे आ चुका है। अब यहाँ पे देखिए जो मिनिमम है वो एक से शुरू हुआ और अठारह से ऊपर नहीं बढ़ रहा है। तो ये एक तरीका होता है, है ना, तो ये अच्छी चीज़ है। मिनिमम मैक्सिमम भी आप लगा सकते हो एज में, एज में ही नहीं आप किसी भी चीज़ में लगा सकते हो। मेरा काम है आपको एट्रीब्यूट बताना, आप इसका किसी भी तरह से यूज कर सकते थे। एज हमने आपको बता दिया। अब हम यहाँ पे देखेंगे कि कोई भी चीज़ जो है वो सीक्रेट कैसे रखी जाती है। तो सीक्रेट यदि आप कुछ रखना चाहते हो तो वो भी चीज़ आप यहाँ पे लगा सकते हो। तो सीक्रेट के लिए यहाँ पे जो है जुगाड़ है। और यहाँ पे मान लीजिए आपको कुछ सीक्रेट रखना है, वो आप चाहते हैं कि ये हमें ही पता रहे, बाकी ना किसी को पता रहे, तो वो भी आप लगा सकते हो। बस आपको यहाँ पे इनपुट, इनपुट में लिख करके हिडन लिख देना है, हिडन लिखने के बाद यहाँ पे नेम में आपको, नेम में आप चाहो तो कुछ भी आप लिख सकते हो, जो भी आप लिखना चाहो। जैसे मान लीजिए मैं सीक्रेट लिख देता हूँ, तो आप यहाँ पे नेम में कुछ भी लिख सकते हो, उसको स्टोर करवा सकते हो। ये आपकी जो इस पे होगा नहीं शो करेगा, देखिएगा। तो देखिए आपके सामने ब्लैंक है, यहाँ पे कुछ भी नहीं आया, लेकिन आप यहाँ पे नेम में कुछ भी लिख सकते हो, उसको सीक्रेट तरीके से सेव करा सकते हो, ठीक है। तो ये तरकीब होती है। अच्छा, इसको दूसरे तरीके से कैसे किया जा सकता है? दूसरा तरीका ये है, मान लीजिए आपको दूसरे तरीके से इसको सीक्रेट रखना है तो पैराग्राफ में रख लीजिए। पैराग्राफ टैग ये होता है, पी से बनता है, इसको क्लोज और बंद दोनों करना पड़ता है। हिडन का यूज कर सकते हो। अब इसके अंतर्गत आप जो भी लिखोगे, ठीक है, दिस पैराग्राफ हिडन, तो यहाँ पे जो भी आप लिखोगे वो कभी शो नहीं करेगा, है ना। तो और इसको फिर बंद कर दीजिए पैराग्राफ टैग को। अब देखिएगा जो भी आपने इसके अंतर्गत लिखा है, हिडन एट्रीब्यूट का यूज किया गया है पैराग्राफ में, तो ये कभी भी शो नहीं करेगा, है ना, कभी नहीं शो करेगा। तो इस तरह से आप कुछ भी चीज़ अपने अपने सहूलियत के लिए आप अपने कोडिंग में स्टोर करवा सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया। आप यहाँ पे बात कर लेते हैं, फिर बी आर टैग यूज कर लेते हैं। और यहाँ पे हम अब हम क्या करेंगे, अब हम कैलेंडर के एलिमेंट्स देखेंगे। क्या के एलिमेंट देखेंगे? कैलेंडर के एलिमेंट कितने टाइप के होते हैं, ठीक है। कैलेंडर के एलिमेंट अब हम देखेंगे, कैलेंडर के एलिमेंट अब हम यहाँ पे देखने वाले हैं। तो उसके लिए आपको यहाँ पे जो है इनपुट के तौर पर लिखना क्या पड़ेगा, कैलेंडर, सॉरी इनपुट नहीं, बस आपको कैलेंडर लिखना है और उसके एट्रीब्यूट जो है हम देखने वाले हैं और टैग या फिर जो भी होंगे वो हम देखेंगे। तो कैलेंडर की स्पेलिंग ठीक कर लेते हैं, कैलेंडर, और यहाँ पे इनपुट हम लेंगे। इसके देखिए जितने भी होते हैं पॉसिबल वो सारे मैं आपको बता देता हूँ। तो इनपुट में अब मैं यहाँ पे डेट लेता हूँ, ठीक है, डेट ली, और यहाँ पे नेम में हम जो है वो टाइप नेम में हम डेट ही कर देते हैं, ठीक है। तो इसके सारे मैं आपको बता देता हूँ, है ना, एक ही बार में ख़त्म कर देते हैं इस बवाल को। तो इसी को बार बार मैं कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ, थोड़ी थोड़ी चेंज करके मैं आपको बता देता हूँ कि सारे के यूज होते क्या हैं। तो इसके दरअसल चार पाँच तीन दो पाँच हैं, चलिए पाँचों बता देता हूँ। तो पाँच बार मैं वही कर रहा हूँ और फिर मैं आपको बताता हूँ। पाँच मेरे हो गए। अब यहाँ पे डेट की जगह आप यहाँ पे टाइम यदि लिखोगे तो देखिए क्या चीज़ होगी, इससे सब आपको पता चल जाएगा। यहाँ पे आप कर दीजिए, क्या कर दीजिए, डेट टाइम लोकल। तो सबके देखिए अलग अलग चीज़ हैं, डेट टाइम लोकल, तो ये सब कैलेंडर के लिए यूज किए जाते हैं एट्रीब्यूट। और यहाँ पे हम ये कर देते हैं वीक, तो वीक सेलेक्ट करने को आएगा वीक। एक ही बार मैं सारे एट्रीब्यूट आपको बता दे रहा हूँ। यहाँ पे आप कर दीजिए मंथ, तो मंथ आएगा सेलेक्ट करने को, ठीक है। अब इनके सबके नाम मैं अलग अलग कर देता हूँ, लिख देता हूँ। टाइम का मैं टाइम नाम कर देता हूँ, हालांकि ये कोई ज़रूरी चीज़ नहीं है, लेकिन फिर भी मैं एक अच्छी आदत आपको डरवा रहा हूँ, ये आप नहीं समझ पाओगे। डेट टाइम लोकल यहाँ पे मैं इसको नेम में लिख देता, तो हाँ ठीक है, नेम में पेस्ट कर देते हैं, पेस्ट। वीक को भी नेम में हम कर देते हैं ताकि सब अलग अलग लगे। कोड हमारा जितना साफ अच्छा होगा उतनी ही सहूलियत रहती है कोडर को। गंदा कोड अच्छा नहीं लगता है कि एक ही में सब उसी में सब करे बैठे। तो यहाँ पे जो है मंथ में, तो मंथ ठीक है। अब हमने पांच यहाँ पे जो एट्रीब्यूट हैं, date time, date week, date time local, week, month, अब इनको हम रन करके पांचों को देख लेते हैं और क्या, क्या परिवर्तन होता है फॉर्म में आप देखिएगा। तो पांच चीज़ें हमारे सामने आ चुकी हैं। पहला है, पहला हमारे सामने क्या था, डेट। देखिए यहाँ पे डेट सेलेक्ट करने का आ गया, तो यहाँ से आप डेट सेलेक्ट कर सकते हो, फॉर्म जो यूजर सेलेक्ट कर सकता है। फिर हमने दूसरा क्या बनाया था, टाइम, तो यहाँ से आप टाइम सेलेक्ट कर सकते हो, देखिए टाइम आ गया, ठीक है। तीसरा हमने क्या बनाया था, डेट टाइम लोकल, इससे क्या हुआ है, तो यहाँ पे डेट टाइम लोकल की तरह मतलब सेलेक्ट करने के सब कैलेंडर ही के लिए यूज के लिए है, डेट टाइम लोकल का है ये। फिर आएगा वीक, तो इसमें आप वीक सेलेक्ट कर सकते हो, है ना, वीक बाय वीक आ गया। और फिर क्या था मंथ, तो अब महीना आएगा, तो ये आप देख सकते हो महीने में सेलेक्ट करवा सकते हो। तो ये तरीके हैं एक कैलेंडर के सारे एट्रीब्यूट पॉसिबल मैंने आपको बता दिया। बी आर टैग का यूज करेंगे, नेक्स्ट चीज देखेंगे कि फॉर्म में कैसे ली जाती है। तो बी आर टैग यूज किया, बी आर बंद, ठीक है, और ठीक है हो गया। अब हम देखेंगे क्या है, देखेंगे अब हम देखेंगे कि आ, मतलब कुछ ऐसा, मतलब हम देखेंगे कि सिर्फ रीड ओनली यूज़र कर पाए और लेकिन वो कुछ में कुछ छेड़खानी ना कर पाए। क्या मतलब हुआ, अब हम ऐसा चीज़ देखेंगे कि हम यूज़र को कुछ दिखाना चाहते हैं वो उसमें चेंज ना कर पाए, जो हम लिखें वही चीज़ लिखी रह जाए। तो उसके लिए हम इनपुट टाइप का यूज़ करेंगे, इनपुट, बल्कि हम एक टेक्स्ट ही लेंगे। ये जो हमने नाम में एट्रीब्यूट का यूज़ किया था नाम लेने में, लेकिन इस बार हम कुछ परिवर्तन करेंगे और इसमें जो नेम हम देंगे वो कंट्री, और कंट्री हो गया, वैल्यू हम देंगे इंडिया, वैल्यू इंडिया, इंडिया वैल्यू हो गई, और लास्ट में हम लगा देंगे रीड ओनली। ये एक एट्रीब्यूट है रीड ओनली, जैसे वो रिक्वायर्ड था नाम में, तो इसमें मतलब ये हो जाएगा कि यूज़र जो है वो सिर्फ रीड कर सकता है, इसमें कोई चेंज नहीं कर सकता है। देखिएगा रन करता हूँ तो ये देखिए जो इंडिया है ये बिगड़ेगा नहीं, ये देखिए बिगड़ेगा ही नहीं, कुछ भी कर लीजिए। तो रीड कर सकता है सिर्फ यूज़र, जबकि इसको राइट नहीं कर सकता है। रीड ओनली एट्रीब्यूट का यूज ये होता है, समझ गए होंगे, ठीक है। और दूसरा जो है वो एक बटन होता है जिसमें आप बटन जो है वो डिसेबल, मतलब एक तरीके से आप ऐसे समझ लीजिए इनपुट टाइप, चलिए मैं बता ही देता हूँ, इनपुट टाइप और यहाँ पे डिसेबल बटन, बटन, बटन हो गया, और यहाँ पे इसको हम डिसेबल्ड लिख देते हैं। तो यहाँ पे इसको हम डिसेबल, डिसेबल्ड, तो ये बटन जो है डिसेबल्ड हो जाएगी, इसमें कोई चेंज नहीं कर सकता। ये बटन को डिसेबल करने का तरीका है, ठीक है। और इसमें फिर अंदर जो भी आप लिख दोगे तो वही चीज़ शो करेगी एज ए बटन, लेकिन उसमें कोई भी कुछ भी नहीं कर सकता। तो यहाँ पे क्या हुआ, क्या हुआ, क्या हुआ, बटन बंद करनी चाहिए थी। हाँ, तो यहाँ पे गड़बड़ हो चुकी है, वो ये है कि यहाँ पे बटन जो है वो बंद होगी, ठीक है। और जो इनपुट नहीं यहाँ पे होगा, यहाँ पे बटन ही है, बटन टाइप, ठीक है। ये सारे एट्रीब्यूट होते हैं, कई सारी चीज़ें। और यहाँ पे इसको अब ठीक है, ठीक है। अब देखिए बटन के रूप में ये क्लिक में लिख के आएगा और वो चेंज नहीं होगा, कुछ भी कर लीजिए। पहले देख लीजिए कुछ भी नहीं है। अब यहाँ पे आप देखोगे ये क्या हुआ, तो यहाँ पे कहीं कुछ इनपुट टाइप, तो यहाँ पे शायद इनपुट ही लेगा, लिया जाएगा, या फिर देख, देख लेते हैं एक बार करके। तो क्लिक मी, तो यहाँ पे डिसेबल्ड क्लिक मी, खैर इसको भी हम छोड़ते हैं और आप देख करके देखिएगा, इसका गूगल सर्च कर लीजिएगा, तो मुझे यहाँ पे याद नहीं आ रहा, ठीक है। तो यहाँ पे नेक्स्ट हम बी आर टैग का यूज करते हैं। तो आपने यहाँ पे देख ही लिया होगा कि बटन के रूप में यहाँ पे लिख के आया है क्लिक मी, लेकिन इसमें कोई भी कुछ भी चेंज नहीं कर सकता। ऐसे समझ लीजिए, ज़्यादा जानकारी चाहिए हो गूगल सर्च कर लीजिए एक बार, मुझे अच्छे से थोड़ा अभी कंफर्म नहीं है, ठीक है। तो मैं जो होते ही मैं बात एक्सेप्ट कर लेता हूँ अपनी। नेक्स्ट हम देखने वाले हैं यहाँ पे चूज़ करने का, मतलब कि एक ब्राउज़र को चूज़ करने का कैसे बनाया जाएगा। तो मतलब कई सारे हम यहाँ पे ब्राउज़र बनाएंगे, उसके बाद इसमें चूज़ करेंगे।
तो चूज़ ब्राउज़र हमने लिख लिया। अब इसमें हम यूज करेंगे कई सारे एट्रीब्यूट्स और चीज़ें। तो यहाँ पे इनपुट हम लेते हैं, इनपुट, ठीक है, इनपुट टाइप हम लेंगे, इनपुट लिस्ट हम लेंगे, टाइप इस बार नहीं लेंगे, इनपुट लिस्ट, लिस्ट और ब्राउजर्स। अब हम लिस्ट बनाएंगे ना सेलेक्ट करने के लिए, तो ब्राउजर्स की लिस्ट होगी ये, list is equal to browsers कर दिया। अरे रे रे, हाँ ठीक है, input list equal to browsers. और अब हम यहाँ पे एक पूरा डेटा जैसा बनाएंगे, तो डेटा लिस्ट आईडी कर देते हैं, डेटा लिस्ट आ गया, तो डेटा लिस्ट हो गया। अब यहाँ पे हम आईडी दे देते हैं, आईडी, आईडी देखिए जिसकी आप लिस्ट बना रहे हो उसी को लिखना पड़ता है। तो यहाँ पे हम ब्राउजर्स की लिस्ट बना रहे हैं, तो ब्राउजर्स लिख दिया और उसके बाद इसको हम नीचे भेज देते हैं थोड़ा। डेटा लिस्ट सबसे लास्ट में बनेगा जब हम सारा डेटा दे देंगे, ठीक है। तो डेटा लिस्ट जो टैग है वो लास्ट में बंद हुआ है। अब यहाँ पे हम जो है ऑप्शन का यूज़ करेंगे, क्योंकि हम सेलेक्ट करवाना है ना, जब हम सेलेक्ट करवाते हैं तो ऑप्शन का यूज़ करते हैं, जैसा यूएसए इंडिया वाले में किया था, ऑप्शन बनाया था ना, तो ऑप्शन का यूज़ कर लो, ठीक है। ऑप्शन के अंतर्गत अब हम क्या रखेंगे, तो यहाँ पे उसके नाम दे देते हैं, तो ऑप्शन में वैल्यू दे दो, ऑप्शन वैल्यू तो वो भी देनी पड़ेगी, और यहाँ पे इसी तरह से काम चलेगा। तो ऑप्शन में वैल्यू दे दो, ऑप्शन और वैल्यू, वैल्यू, वैल्यू में क्या दें, जैसे मान लीजिए कोई ब्राउज़र आप पकड़ लीजिए, इंटरनेट एक्सप्लोरर, इंटरनेट एक्सप्लोरर, और दूसरा कोई ऑप्शन में ब्राउज़र दे देते हैं, ब्राउज़र कहाँ गया, ऑप्शन और, और, और वैल्यू, ठीक है, वैल्यू दिया, और यहाँ पे फायरफॉक्स दे देते हैं दूसरा ब्राउज़र। और ठीक इतनी रखते हैं, ज़्यादा बवाल नहीं बनाएंगे क्योंकि मेन चीज़ समझाना है, दुनिया का नहीं। अब इसको हम सेव कर देते हैं। तो हमने क्या चीज़ बनाई और कैसे बनाई समझिए, ये इतना कोडिंग है जहाँ पे हमने चूज़ ब्राउज़र लिखा, उसके बाद हमने इनपुट के तौर पर एक लिस्ट इनपुट जो है कीवर्ड का यूज़ किया, फिर हमने लिस्ट एट्रीब्यूट लगाया, ब्राउजर्स लिखा, फिर डेटा लिस्ट का मैंने टैग यूज किया, फिर डेटा लिस्ट के टैग को डाटा देने के बाद बंद भी कर दिया। ऑप्शन से मैंने सेलेक्ट का बटन बन जाए इसलिए मैंने ऑप्शन लिखा, फिर उसमें भी वैल्यू मैंने दे करके देखिए इसको रन करवाते हैं कैसा बनता है। तो यहाँ पे देखिएगा आप, तो यहाँ पे चूज़ ब्राउज़र में जो है यहाँ पे चूज़ ब्राउज़र में अभी आ नहीं रहा है यार, option value choose browser choose browser, ठीक है, इनपुट लिस्ट ब्राउजर्स और data list ID, data list यहाँ पे गड़बड़ हुई है, डेटा लिस्ट आईडी और equal to browsers, option value Firefox, ठीक है ठीक है ठीक है। देखिए हाँ, अब यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हो इंटरनेट एक्सप्लोरर और जो भी आप सेलेक्ट करना चाहो, ठीक है। ये है चूज़ ब्राउज़र, इस तरह से आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो गड़बड़ हो ही जाती है चाहे जो भी हो, क्योंकि वीडियो शूट करना, और मैं आपको बता दूँ वीडियो एडिट नहीं होता है, एक बार स्टार्ट होता है फिर चलते ही जाता है। बी आर टैग का यूज करेंगे और कुछ आपको और मैं बताता हूँ कि पार एक फॉर्म में कैसे लगाया जाता है। जैसे मान लीजिए आपको सर्च बटन लाना है अपने अपने फॉर्म में, तो वो भी लगा सकते हो। उसके लिए भी इनपुट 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 टाइप और सर्च दे देना है, एट्रीब्यूट सर्च दे दिया, नेम में सर्च लिख दीजिए, सर्च सेव करते हैं और रन करते हैं, देखते हैं क्या होता है। तो यहाँ पे जब हमने रन किया तो यहाँ पे देख सकते हो आप, यहाँ पे सर्च कर सकते हो कोई भी चीज़ अपने फॉर्म में, है ना। तो यहाँ पे ऐसे आप लगा सकते हो सर्च बार, ठीक है, ये हो गया। और फिर हम बी आर टैग का यूज़ करते हैं और फिर आपको कुछ और नया बताते हैं। तो सर्च हो गया। अब यहाँ पे मोबाइल नंबर मान लीजिए आपको देना है तो वो भी दे सकते हो कि मोबाइल नंबर मान लीजिए यूज़र से आपको चाहिए, तो mobile number, mobile number input, input type में आपको लिख देना है टेल, टेलीफोन का टेल, टेल आपको सिर्फ लिखना है। नेम में आपको क्या कर देना है, नेम में आपको मोबाइल नंबर लिख देना है, मोबाइल नंबर। देखिए नेम को लिखना ज़रूरी नहीं होता, मैं बस आपको अच्छी आदत पड़ जाए उसके लिए बस आपसे करवा रहा हूँ। और इसका कोई ये नहीं कि आप नहीं लिखोगे तो कुछ नहीं, मतलब ये ऐसा नहीं होता है। मैक्सिमम लेंथ, मोबाइल नंबर कितनी लेंथ होती है एक मोबाइल नंबर की, फ़िलहाल तो प्रेजेंट टाइम में दस ही डिजिट होते हैं मोबाइल नंबर में। तो मैक्सिमम लेंथ भी मैंने एक एट्रीब्यूट यूज कर दिया है ताकि आपको इसकी भी जानकारी हो जाए। तो मैक्सिमम लेंथ जो मोबाइल नंबर की यूजर दे पाएगा वो टेन ही दे पाएगा। रन करते हैं, चलिए, और रन करके यहाँ पे देखते हैं तो मोबाइल नंबर देखने का आ गया। अब इसमें देखिए जो वर्ड जो डिजिट है वो दस से ज़्यादा यहाँ पे नहीं हो सकते हैं। तो ये एक तरीका होता है मोबाइल नंबर लेने का, ठीक है। पासवर्ड की यहाँ पे अब हम बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे अब हम नेक्स्ट चीज़ देखेंगे जिसका नाम है यहाँ पे पासवर्ड। तो पासवर्ड कैसे एक यूज़र से लिया जाता है, ठीक है। तो बी आर टैग का यहाँ पे यूज कर लो।
और बी आर टैग का यहाँ पे यूज जब आप करोगे तो यहाँ पे पासवर्ड भी ले सकते हो। तो पासवर्ड देखिए लेने के लिए आपको यहाँ पे देखिए अलग से आपको पासवर्ड कैसा होता है, पासवर्ड का अलग स्वरूप होता है, कि पासवर्ड का लेने का तरीका एक अलग होता है। तो उसके लिए यहाँ पे आपको पासवर्ड लिखना पड़ेगा, क्योंकि ये तो आप वही लिखोगे जो आप यूजर से लेना चाहोगे पासवर्ड। पासवर्ड के लिए एक अलग तरीका का जो एट्रीब्यूट है वो यूज किया जाता है। तो पासवर्ड इनपुट <clears throat> इनपुट और टाइप में आपको पासवर्ड लिख देना है, ठीक है। और नेम में आपको नेम में आपको पासवर्ड लिख देना है, ठीक है। और पासवर्ड, ठीक है, सेव कर देते हैं। अब इसको यहाँ पे देख लेते हैं। तो यहाँ पे यदि आप देखोगे तो यहाँ पे पासवर्ड नीचे आ चुका है। पासवर्ड जैसा होता है कि पासवर्ड कभी भी आपको दिखता नहीं, ब्लर हो जाता है, मतलब वो बिंदुकियाँ जैसी आ जाती हैं। तो देखिए आपका जो पासवर्ड है वो वैसा ही बन चुका है, है ना, पेज में नीचे आप देखिएगा, ये ले, है ना, एकदम मस्त पासवर्ड टाइप का बन गया फॉर्म में। तो ऐसे किया जाता है, समझ गए। फिर बी आर टैग का यूज करते हैं और दो चार और बचे हैं वो और आपको बता देते हैं। फिर ये फॉर्म बनाने का पूरा जो प्रक्रिया मैंने आपको बताई वो ख़त्म हो जाएगी और आप बहुत कुछ सीख जाओगे, ठीक है। फॉर्म अब बन गया। अब आती है सबमिट बटन, कि सबमिट बटन को कैसे लाया जाता है फॉर्म में। तो इनपुट यहाँ पे देना पड़ेगा और टाइप में आपको सबमिट, तो सबमिट बटन आपकी लग जाएगी। तो वैल्यू में भी, तो यहाँ पे जो वैल्यू है वो यहाँ पे हम सबमिट दे देते हैं। तो वैल्यू, वैल्यू का मतलब ये होता है कि आप वैल्यू दे रहे हो तो वो जो सबमिट वाली जो बटन है उस पर क्या सबमिट दिखाओगे कि और कुछ वैल्यू में दिखाना चाहते हो। वैल्यू का मतलब ये होता है। तो वैल्यू आप जो भी देना चाहते हो, हालांकि वो इरेज नहीं होती है वैल्यू, ठीक है, ये चीज़ याद रखना। मतलब इरेज का, मतलब फ़र्क ये होता है कि उसमें आपको इरेज करना पड़ता है, गलत बोल गया, इरेज करना पड़ता है, ठीक है। तो वैल्यू में आप जो दोगे वही सबमिट बटन पे दिखने लगेगा। यदि यही वैल्यू का उपयोग आप नाम लिखवाने में करोगे तो आपको जब नाम लिखोगे तो उस वैल्यू जो आप दोगे उसको मिटाना पड़ेगा, लेकिन सबमिट बटन में आप वैल्यू दोगे तो इसका मतलब ये होगा कि सबमिट बटन पे जो लिखा आएगा आएगा उसको वो बताइए। तो सबमिट फॉर्म में सबमिट ही लिखवा देते हैं, ठीक है, और क्या है उसमें। तो वैल्यू यहाँ पे इस तरह से ये वैल्यू जो एट्रीब्यूट है वो इस तरह से काम करेगा। तो यहाँ पे आप देखोगे तो सबमिट की बटन नीचे आ चुकी है, ठीक है। तो इस तरह से फॉर्म आपका सबमिट होगा। और यहीं पे बात आ जाती है कि आपने कई बार एक और बटन देखी होगी अक्सर तर, जो होती है रीसेट की। तो रीसेट की बटन फॉर्म में भी लगा सकते हो, जिससे पूरा फॉर्म आपका खाली हो जाएगा। तो इनपुट लगाइए यहाँ पे, और इनपुट लगाने के बाद टाइप में आपको यहाँ पे रीसेट लिख देना है, ठीक है। टाइप में आपको रीसेट और वैल्यू यहाँ पे फिर दे दीजिए। तो यहाँ पे वैल्यू हम दे देते हैं रीसेट की बटन पे, मतलब जो लिखना लिख कर आए वो बताना है। तो वैल्यू की बटन पे रीसेट ही लिख कर आए और क्या उसमें हम लिखवाएंगे।
तो रीसेट ही करो लिखवा दिया। अब हम इसको ये फाइनल और लास्ट था, अब हम थोड़े दो एट्रीब्यूट और देखेंगे और फिर हम इस वीडियो को एंड करेंगे। तो आपने देखा यहाँ पे सबमिट के साथ ही रीसेट बटन भी आ चुकी है फॉर्म पे। तो ये एक हमने फॉर्म बनाना देखा। अच्छा, हम एक लास्ट चीज़ और देख लेते हैं कि चूँकि हमने फॉर्म बनाना स्टार्ट किया था तो इसमें हम स्टार्टिंग में एक एट्रीब्यूट, एक हम टैग यू लगाते हैं, उसका नाम होता है फॉर्म, ठीक है। और इस फॉर्म को हम लास्ट में बंद भी करते हैं, ठीक है। ये चीज़ आप किसी भी फॉर्म को बनाने से पहले ज़रूर करें। तो ये क्या हो गया, तो फॉर्म हमें यहाँ पे बंद भी कर देते हैं। तो ये आप हर फॉर्म में ज़रूर करेंगे, ऐसी मैं उम्मीद करता हूँ, और ये किया भी जाता है। फॉर्म टैग का उपयोग आपको ज़रूर करना है, तो एक फॉर्म की स्टाइल में बन जाएगा फॉर्म, ठीक है। ये हमने फॉर्म एक बनाना सीखा। और हम एक चीज़ और एक चीज़ और एक चीज़ देख लो जाते जाते कि यहाँ पे मान लीजिए मुझे इसको एक लीजेंड टैग के अंतर्गत रखना है तो भी आप रख सकते हो। <clears throat> मतलब मैं आपको समझा देता हूँ कि थोड़ा इसको और आकर्षक बनाने के लिए आप इसमें लीजेंड टैग का भी यूज कर सकते हो। दरअसल मैं यहाँ पे दो टैग आपको और बताने वाला हूँ। एक आप लगा लो फील्ड सेट, फील्ड सेट ये खुलता भी है बंद भी होता है, ये चीज़ याद रखना। और उसके अंतर्गत आप लगा दो लीजेंड टैग, फील्ड सेट के अंतर्गत एक टैग लगाओ जिसका नाम है लीजेंड। तो ये लीजेंड काम क्या करेगा, अब आप लीजेंड के अंतर्गत जो भी लिखोगे वो एक मतलब एक स्टाइल आपकी बढ़िया बना देगा फॉर्म की, मतलब तरीका एक अच्छा कर देगा आपका फाइल फॉर्म का। तो ट्यूटोरियल फॉर्म था ये हमारा, तो लिख देते हैं ट्यूटोरियल फॉर्म विद। देखिएगा आप जब देखिएगा तो आपको लगेगा कि इससे हुआ क्या है। ट्यूटोरियल फॉर्म विद HTML, और इसको सेव कर देते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने इतनी चीज़ एक्स्ट्रा लगाई है। फील्ड सेट, फील्ड सेट के अंतर्गत field set element, field set tag का यूज किया, उसके अंदर मैंने लीजेंड टैग का यूज किया, उसके अंतर्गत मैंने tutorial form with HTML लिख दिया। इससे देखिए होगा क्या, तो मैं इसको रन करवा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख रहे होगे कि ऊपर एक स्टाइल में लिख करके आ गया ट्यूटोरियल फॉर्म विद HTML। इससे लीजेंड टैग से ये होता है। आई होप आप समझे, देखे मैंने पूरा फॉर्म आपको बनाना दिखाया, किस तरह से चीज़ों को आप लगा सकते हो, बहुत सारे एट्रीब्यूट टैग सारी चीज़ें बताई। वीडियो भी अच्छा लगा, ये हमारा फाइनल वीडियो था। तीन वीडियो मैंने पूरा HTML course खत्म कर दिया। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो लाइक करें, जितना ज़्यादा हो वीडियो को शेयर करें।